सात्यों, त्योहारों के इस समय में खरीदारी भी खुब हो रही है, इस खरीदारी के समय मैं ज़रा सूरत के लोगों से थोड़ा आगर करूंगा, क्योंकि उनको तो दुनिया में जाना आने का बड़ा रूटीन होता है, मैं इस खरीदारी के समय, वोकल फॉर लोकल, यह वोकल फॉर लोकल का मंत्र भूलना नहीं है, वोकल फॉर लोकल, और मैंने देखा हैं, लोगों को लगता है, कि दिये खरीद लिये, तो मतलब हम आतमिंदिर पर जी नहीं, हर चीज में ध्यान देना है, वरना इन दिनों सरब अच्छी बात है, लेकिन आप अगर खुद देखोगे, अपने शरीर पे, अपने घर में, इतनी चीजे बहर की होगी, जो हमारे देश के लोग बनाते हैं, हमारे चोटे-चोटे लोग बनाते हैं, हम उनको क्यों अउसर्व न देश को आगे बढ़ाना है ने दोस्तों, तो उसके लिए हमारे चोटे-चोटे लोगों को, चोटे-चोटे बापारियों को, चोटे-चोटे खारीगारों को, चोटे-चोटे कलाकारों को, गाउं की हमारी बहनों को, भीजो चीजे बनाती है, अनेक प्रकार की चीजे बनाती है, एक बार लेकर के देखिये तो सही, और तो बसे दुनिया को बताईए, यह हमारे गाउं के लोगों ने बनाया, हमारे जीले के लोगों ने बनाया, हमारे देश के लोगों ने बनाया, देखिया आपका भी सिना चोड़ा हो जाएगा, दिवाली मनाने का बजा आए जाएगा, इसलिए वोकल फॉर लोकल, वोकल फॉर लोकल कोई कॉम्प्रमाइज नहीं करेंगे देश आजादी के पचरत साल मनाने वाला है तब तक यह मंत्र हमारे जीवन का मंत्र बना जाया है हमारे परिवार का मंत्र बन जाया हमारे घर के हर व्यक्ति के बने भाव पैदा हो इस पर हमारा बल होना चाहिए और इसलिए यह द मैं मेरे गुजरात के भाईयों बेहनों से जरा हक से भी मांग सकता हूए और मुझे पता है कि आप कभी निराश नहीं करोगे अब ननलाल भी बता रहे थे न कि आपने बहुत पहले मुझे कहा था मैंने इसको लागू किया देखिए मुझे कितना संतोष हुआ कि कभी ननलाल देश के गरीबों के लिए कुछ करें दिवाली मनाएं उनके घर में भी दिवाली मनें दिया जलाएं गरीब के घर में भी दिया जलाएं भोकल फर लोकल के मंत्र को और आगे बढ़ाएं मुझे भी स्वास है कि कोरोना के इस समय में आप सब भी पूरी सावधानी के साथ त क्योंकि आपकी रक्षा वो भी देश की रक्षा है मेरे प्यारे भाईयों भाईयों पूरे देश के सभी नाकरिक भाईयों भाईयों को मैं आने वाले दिनों में धंतरस हो दिपावली हो गुजरात के लिए लिए नया वर्ष आएगा हर बात के लिए हर तोहार के लिए बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ